आज हम बनाएंगे राजस्थानी मसाला बाटी। फ्रेंड्स, ये इतनी टेस्टी है, यदि आप इसे खाएंगे तो कचौरी समोसा भी आपको इसके आगे फीके लगेंगे। इसे बनाना भी बहुत आसान है, एक बार रेसिपी ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम बाटी के लिए आटा लगाकर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है। जिस आटे से हम डेली रोटियां बनाते हैं वही आटा मैंने इस्तेमाल किया है। एक चौथाई कप मैंने सूजी का इस्तेमाल किया है ताकि आटा थोड़ा दरदरा सा हो जाए, क्योंकि बाटी थोड़ी सी दरदरी ही अच्छी लगती है। आधा छोटा चम्मच नमक डाल दिया है। आधा छोटा चम्मच अजवाइन को हाथों से क्रश करके डाल देंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। इन सारी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें मोयन के लिए चार बड़े चम्मच देसी घी डालेंगे। अब हम हाथों से अच्छे से रब करते हुए घी को आटे में मिक्स करेंगे ताकि आटे के कण कण में अच्छा सा मोयन चला जाए। इसे बांध कर देखिए, एकदम परफेक्ट मोयन है। और अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका थोड़ा टाइट आटा लगाएंगे। तो देखिए, जैसे हम पूरी वगैरह बनाते हैं ना, उसका आटा लगाते हैं, बिल्कुल वैसा ही आटा लगाना है। हमने आटा लगाकर तैयार कर लिया है और इतना आटा लगाने में हमारा करीब करीब तीन चौथाई कप पानी लग गया है। तो अब हम आटे को ढककर पंद्रह बीस मिनट के लिए रख देते हैं। तब तक हम आलू की stuffing बना लेंगे। इसके लिए कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें आधा छोटा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच कुटा हुआ साबुत धनिया डालेंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डाल दीजिए। एक से दो हरी मिर्च को बारीक कट करके डाला है और एक इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके डालेंगे। धीमी आंच पर हम इन सबको दस बारह सेकेंड के लिए भूनेंगे। उसके बाद तुरंत ही हम इसमें मटर डाल देंगे। मैंने यहाँ पर आधा कप फ्रोज़न मटर लिए हैं। मटर को अच्छे से मिक्स कीजिए और अब हम इसमें मसाले भी डाल देते हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। अब हम मटर को धीमी आंच पर दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। मटर हमने भून लिया है। अब हमने चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को मैंने हाथों से ही मैश कर लिया था। पहले मैं आलू को थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूँ, वरना नीचे से मसाले जल जाएंगे। आलू अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद हम इसमें बाकी के सारे मसाले भी डाल देते हैं। आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच चाट मसाला और एक चौथाई छोटा चम्मच काला नमक और स्वादानुसार नमक डाल दीजिए। इन मसालों को अच्छे से मिक्स कीजिए और मिक्स करते हुए आलू को हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भुनेंगे। इससे मसाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और ये लीजिए, हमने आलू को दो तीन मिनट भुना। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और अब हम इसमें एक छोटे नींबू का रस डालेंगे, साथ ही बारीक कटा हरा धनिया, इनको भी मिक्स कर दीजिए। आलू मसाला तैयार है, इसे ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल दिया है। मसाले को पूरी तरह से ठंडा होने दीजिए। इधर हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो गया है, इसे फिर से थोड़ा सा गूँथ लीजिए और अब हम इसमें से पेड़े निकालेंगे। तो मैं ये बाटी तंदूर में भी बनाऊंगी और अपम पैन में भी बनाऊंगी, तो उस हिसाब से हम इसमें से पेड़े निकाल लेंगे। और ये देखिए बाटी कैसे पैक करनी है हमें। इस तरह से लोई लीजिए, दोनों अंगूठों से आटे को इस तरह से फैला लीजिए और अब हम इसमें मसाला भरेंगे। तो दो चम्मच के करीब मैंने इसमें मसाला भर दिया है। मसाले को चम्मच से अच्छे से प्रेस कर दीजिए और अब हम आटे को चारों तरफ से इस तरह से पैक करेंगे। जैसे हम पराठा बनाने के लिए आटे को पैक करते हैं, बिल्कुल वैसे ही आपको इसे भी पैक करना है। ये देखिए बहुत ही आसान है इसे बनाना फ्रेंड्स, एक बार बना कर देखिएगा, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये बाटी तो मैंने तंदूर के हिसाब से बना ली है और अब हम अपम पैन के हिसाब से बाटी को पैक करते हैं। तो सेम तरीके से पहले दोनों अंगूठे से आटे को फैला लीजिए और उसके बाद इसमें आलू की stuffing भर दीजिए, चम्मच से अच्छे से प्रेस कर दीजिए और सेम तरीके से आटे को चारों ओर से उठाते हुए पैक कर लीजिए। अपम पैन की जो साइज़ है उस हिसाब से आप बाटी बनाइएगा अपम पैन के लिए। ये देखिए इस तरह से पैक कीजिए और इसके पीछे वाले पार्ट पर आप चाकू से दो कट लगा दीजिए ताकि बाटी अंदर तक अच्छे से सिके। तो ये लीजिए, हमने आठ बाटी तंदूर के लिए बनाई है और तीन बाटी अपम पैन के लिए बनाकर तैयार की है। तंदूर को मैंने 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर प्री हीट होने के लिए रख दिया था। फ्रेंड्स, ये मेरा बहुत ही पुराना तंदूर है और तंदूर इतना काम भी नहीं आता है, इसलिए मैंने नया नहीं लिया है। तो आप ये मत बोलिएगा कि कैसा तंदूर हो रहा है। तो देखिए अब हमने तंदूर में ये बाटियाँ रख दी है, इन्हें हम ढक कर पाँच छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर सिकने देते हैं। पाँच छः मिनट के बाद आप बाटी को पलट दीजिए और फिर से इसे मीडियम लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट के लिए सिकने दीजिए। तो इस तरह से आप पाँच छः मिनट के बाद बाटी को चेक करते रहिए और इसे सेक लीजिए। तंदूर में बाटी बनने में करीबन तीस से पैंतीस मिनट का समय लग जाता है। तो देखिए हमें बाटी को बनाते हुए करीबन तीस से पैंतीस मिनट हो गए हैं। बाटी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह से हम अपम पैन में बाटी बनाएंगे। अपम पैन को भी मैंने पाँच मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर प्रीहीट कर लिया था। तीन बाटी है तो मैंने तीन खाने में थोड़ा-थोड़ा घी डाल दिया है और अब हम इसमें ये बाटियाँ रख देते हैं और इसे ढककर करीबन तीन मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर पकने देते हैं। तो तीन मिनट हो जाने के बाद आप बाटी को पलट दीजिए। ये देखिए कितना बढ़िया इसमें कलर आ चुका है और इसमें हम थोड़ा-थोड़ा सा घी डाल देते हैं और फिर से इसे ढककर तीन मिनट के लिए सिकने देते हैं। फिर से तीन मिनट हो जाने के बाद हम बाटी को चेक करेंगे। अब हमें बाटी को ढकने की ज़रूरत नहीं है, आप खुले में ही इसे अलट-पलट करते हुए अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लीजिए। थोड़ा थोड़ा घी इसमें डालते रहिए। अपम पैन में इस बाटी को बनने में बिल्कुल धीमी आंच पर करीबन 16 से 18 मिनट का समय लगेगा। तो देखिए करीबन 18 मिनट हो गए हैं और ये हमारी अपम पैन की बाटियां भी बनकर तैयार हो चुकी हैं। हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए अपम पैन में भी कितनी बढ़िया बाटी बनकर तैयार हुई है। जो हमने तंदूर में बाटी बनाई थी उन्हें हम एक एक बार इस तरह से घी में डिप करेंगे। यदि आप नहीं करना चाहते हैं तो बिल्कुल मत कीजिए। मैं इसे थोड़ा-थोड़ा घी में डाल रही हूँ जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स, इन बाटी को आप केवल हरे धनिए की चटनी और टोमेटो केचप के साथ सर्व कर सकते हो, चाय के साथ इंजॉय कर सकते हो या दाल के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।